साथियों, एक अच्छी खबर है कि दिल्ली के अंदर 35,000 के अराउंड न्यू टीचिंग पोस्ट आने वाली है। ये आपने वीडियो देख ली होगी और मुझे नहीं लगता कि कोई भी डिजर्विंग कैंडिडेट अब की बार बेरोजगार रहेगा। आप समझ सकते हैं कि वैकेंसीज का एक पिटारा खोल दिया है, कोर्ट का ऑर्डर आया है कि जल्द से जल्द 35,000 जो टीचिंग पोस्ट है वो निकाली जाए। तो साथियों, अभी देखना है कि कितना समय और लगता है, लेकिन अगर एक दो महीने एक्स्ट्रा भी लगते हैं तो आपको समय मिलेगा प्रिपरेशन करने का। तो साथियों, अभी हम जो जिस मुद्दे पर बात करने आए हैं वो हम बात करते हैं। DSSSB की ट्रांसपेरेंसी को लेके बहुत सवाल उठते आए हैं। जैसा आप जानते हैं, काफी कैंडिडेट्स बोले, बोलते हैं कि हमारे मार्क्स कम कर दिए गए, और ये सिर्फ PRT में नहीं, और भी अन्य जो पोस्ट थी जिनमें नॉर्मलाइजेशन भी नहीं हुआ, उनमें भी ये सवाल उठे कि हमारे मार्क्स कम कर दिए गए। तो साथियों, मैं ये नहीं कह रहा कि DSSSB ही गलत है, हो सकता है कि उन कैंडिडेट से मिस्टेक हुई हो, लेकिन कुछ गलती DSSSB की भी है जिसमें हम बदलाव की मांग जरूर करेंगे। और इस बदलाव में आप सभी का सहयोग बहुत जरूरी है, क्योंकि जैसे ही हमें पता चला कल वैकेंसीज आने वाली हैं, हमने अपने साथियों से बात करी और जो हमारी टीम है उस टीम ने इस मुद्दे को गंभीरता से लिया और जो New Vacancies हैं उनमें इन मांगों को हम शामिल करना चाहते हैं, ये बदलाव हम चाहते हैं। और अगर आप हमारे साथ सहमत हैं तो जरूर बताएं और हमारे साथ जरूर जुड़ें। तो साथियों, बताना चाहता हूं, सबसे पहले एग्जाम एक ही शिफ्ट में हो। अगर आप सहमत हैं जरूर बताएं, एग्जाम एक ही शिफ्ट में हो। इसके बाद सेकंड जो बात आती है, और इसके बारे में मैं बताना चाहता हूं, एक शिफ्ट में होने का मतलब है कि नॉर्मलाइजेशन का कोई सिस्टम ही नहीं रहेगा, क्योंकि अब की बार जो सबसे ज्यादा विवाद हुआ है नॉर्मलाइजेशन से हुआ है। हालांकि DSSSB का जो तरीका रहा होगा साइंटिफिक रहा होगा, लेकिन इससे कुछ ना कुछ बच्चों को नुकसान भी हुआ है, किसी को फायदा भी हुआ है, ये सारी चीजें आप जानते हैं। एग्जाम एक शिफ्ट में हो, एक दिन हो, और सबसे बड़ी बात जो मैं बताना चाहता हूं, नॉर्मलाइजेशन इसमें फिर होगा नहीं। इसके बाद अगर एग्जाम जैसे भी होता है तो 5, 7, 10 दिन के अंदर ओएमआर सीट की जो कॉपी है वो प्रोवाइड की जाए, क्योंकि हमें पता नहीं होता कि हमने कितने सही करें, हमें ये नहीं पता कि हमने क्या आंसर भरा है। तो साथियों, ये बहुत गलत है, क्योंकि वहां पर क्वेश्चन पेपर पे मार्क नहीं करने दिया जाता। अब क्या पता कि हमने क्या किया है, कोई प्रूफ तो होना चाहिए। इसके बाद जो हम बात करेंगे, जो रॉ मार्क्स हैं वो बताए जाएं, साइट पे डाले जाएं, वेबसाइट पे डाले जाएं। इसके बाद हम चाहते हैं कि जो काम हो थोड़ा स्पीड से हो। और इसके बाद एक और मुद्दा हम उठाएंगे आयु सीमा में बदलाव को लेकर। लेकिन साथियों दुख ये हुआ कि पिछली बार जो मीटिंग फिक्स कराई तो उसमें दो ही बंदे पहुंच पाए, तो ये बहुत दुख हुआ देख के। सोशल मीडिया पर आप बहुत एक्टिव हैं, लेकिन आने जाने की कहीं पे बात होती है तो आप लोग घर से नहीं निकलते, ये बहुत गलत है। लेकिन फिर भी हम एक बार दोबारा कोशिश करेंगे, ये लास्ट टाइम होगा। और जब भी आपको बताया जाएगा मीटिंग के लिए आप प्लीज आएं, अगर नहीं आएंगे तो दोबारा आप भूल जाएं कि हमारी तरफ से ऐसा कुछ कोई भी स्टेप नहीं लिया जाएगा आयु सीमा में बदलाव को लेकर। तो साथियों आप कमेंट करके जरूर बताएं, अगर आपकी कुछ और भी मांगे हैं तो वो भी हम शामिल करेंगे। तो साथियों अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें और अपने सभी फ्रेंड्स के पास शेयर जरूर करें, क्योंकि होता क्या है कि कुछ इंफॉर्मेशन आप अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और इस चैनल को ग्रो करें, आप, आप हेल्प करें, क्योंकि आपकी हेल्प के बिना हम अधूरे हैं। मैं आपको सिंपल शब्दों में बताऊं, ये चैनल ये नहीं कि कोई चैनल है, ये क्या एक फैमिली है, हमें इसको ग्रो करना है। और कोई भी हेल्प की जरूरत पड़े आप व्हाट्सएप पे मुझे मैसेज करें। तो साथियों good bye, take care, thank you, जय हिंद, वंदे मातरम।